इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप आपके फ़ोन में battery का जो इंडिकेटर होता है उसे कैसे चेंज कर सकते हो। तो अगर battery का इंडिकेटर के बारे में कहा जाए तो वो बेसिकली ऐसा होता है कि आपका जो फ़ोन में जो battery कितना परसेंट है वो जहाँ पे आप देख सकते हैं वो उसे बेसिकली battery का इंडिकेटर कहते हैं। तो एरो पे आप देख सकते हैं इसे battery का इंडिकेटर कहते हैं। तो battery का इंडिकेटर को चेंज करने के लिए मतलब उसका जो व्यू हम जहाँ पे देखते हैं कि कितने परसेंट हमारा फ़ोन में चार्ज है, उसका जो इंडिकेटर है उसे चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको आपके फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। Settings को ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं जहाँ पे आपको डिस्प्ले का ऑप्शन है उसे आपको क्लिक कर लेना है। डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं जहाँ पे स्टेटस बार का एक ऑप्शन दिखेगा आपको, वहाँ पे स्टेटस बार के ऊपर क्लिक कर लेना है। स्टेटस बार के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं जहाँ पे battery indicator का एक ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको battery indicator के ऊपर क्लिक कर लेना है। battery indicator के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे एक पॉपअप आ जाएगा जहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन शो हो जाएंगे। यहाँ पे पहला जो है वो है ग्राफिकल, आप देख सकते हैं ग्राफिकल के ऊपर क्लिक करने के बाद मेरा जो battery का इंडिकेटर है वो एक ग्राफिकल फॉर्मेट में आ चुका है। यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि मेरे फ़ोन में कितना चार्ज है, वो एक ग्राफिकल फॉर्मेट में है। तो अगर कहा जाए कि दूसरे बारे में परसेंटेज इन द आइकॉन, तो यहाँ पे अगर हम क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं मेरा जो battery का इंडिकेटर है वो अभी चेंज हो गया है और यहाँ पे परसेंटेज दिखा रहा है कि 54% यहाँ पे चार्ज है वो आइकॉन के अंदर दिखा रहा है। और अगर तीसरे के बारे में कहा जाए तो वो है परसेंटेज, ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि नेक्स्ट टू द आइकॉन. तो यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो battery का इंडिकेटर है वो यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ पे ग्राफिकल भी है और परसेंटेज भी है, ग्राफिकल साइड में है और परसेंटेज उसके साइड में है। तो आप देख सकते हैं ये percentage next to the icon, ये वाला ऑप्शन ये है। और अगर कहा जाए कि आखिरी जो ऑप्शन है वहाँ पे टॉप बार, तो यहाँ पे अगर हम क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो battery का इंडिकेटर है वो अभी यहाँ से हट गया है। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो आप देख सकते हैं जो मेरा स्टेटस बार है उसके एकदम ऊपर एक थोड़ा एकदम छोटा सा लाइन बनाया हुआ है जहाँ पे ग्रीन कलर का आपको एक लाइट दिखेगा, वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको एरो पे शो हो, हो रहा होगा कि यहाँ पे एक जो है टॉप बार में मेरा जो फ़ोन का डिस्प्ले है यहाँ पे टॉप बार में एक लाइन सा है, उससे हमें पता चलेगा कि हमारा फ़ोन में कितने परसेंट चार्ज है।
तो मैं इसे बाय डिफ़ॉल्ट मेरा जो था परसेंटेज इन द आइकॉन ये रहने दूंगा। तो देख सकते हैं ऐसे आप आपका जो फ़ोन का battery का इंडिकेटर है उसे चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने आपको दिखाया कैसे आप आपके फ़ोन में battery का जो इंडिकेटर है उसे अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।